यदि आपको एंडोमेट्रियोसिस की समस्या है और आप गर्भधारण नहीं कर पा रही हैं तो आपके लिए एक बहुत ही अच्छा विकल्प होगा ivf। आप एक ivf के द्वारा आप प्रेगनेंसी कंसीव कर सकते हो, ये जो कि एक सुरक्षित विकल्प है। हालांकि इससे पहले बीमारी के फ़ायदे और नुकसान जान लेना ज़रूरी है, तो उसके लिए आपको वीडियो को फुल वॉच करना होगा, वीडियो को स्किप नहीं करना होगा, क्योंकि आगे मैं बहुत महत्वपूर्ण बातें बताने वाली हूँ जिसका जानना बहुत ज़रूरी है आपके लिए। नमस्कार, मैं हूं ज्योति, आप देख रहे हैं Magical Moms Diary. तो आज हम बात करने जा रहे हैं एंडोमेट्रियोसिस की। एंडोमेट्रियोसिस पहले तो हम जानेंगे होता क्या है। तो ये गर्भाशय की भीतरी परत को एंडोमेट्रियोसिस कहा जाता है। एंडोमेट्रियोसिस बनाने वाले ऊतक टिश्यू में असामान्य बढ़ोतरी होने लगती है और ये गर्भाशय के बाहर फैलने लगता है। एंडोमेट्रियोसिस की स्थिति में ये अंडाशय, आंतों और प्रजनन अंगों तक भी फैल सकती है। एंडोमेट्रियोसिस के कारण महिलाओं में पीरियड्स के दौरान असहनीय दर्द और अधिक रक्तस्राव होता है। एंडोमेट्रियोसिस यदि अंडाशय तक फैल जाए तो उस हिस्से पर सिस्ट बन सकते हैं। एंडोमेट्रियोसिस महिलाओं में इनफर्टिलिटी, बांझपन का कारण बन सकता है। अब हम बताएंगे कि ivf क्या होता है। ivf में शरीर के बाहर अंड कोशिकाओं को निषेचित किया जाता है और महिला को हार्मोन संबंधित इंजेक्शन दिए जाते हैं, जिससे शरीर में अंड कोशिकाएं का निर्माण हो सके। अंडाणुओं को अंडकोश से निकालकर नियंत्रित वातावरण में महिला के साथी के शुक्राणु से निषेचित कराया जाता है। इसके बाद निषेचित अंडाणु को महिला के गर्भाशय में डाल दिया जाता है, जिससे महिला गर्भधारण कर पाती है। अब हम जानेंगे कि एंडोमेट्रियोसिस में ivf का क्या काम होता है। ivf या इन विट्रो फर्टिलाइजेशन में महिला को कुछ दवाइयाँ दी जाती हैं जिससे उनके अंडाणुओं की गुणवत्ता बेहतर हो सके। इसके बाद ये अंडाणु निषेचन के लिए ले जाते हैं। ये दवाएं हार्मोन एस्ट्रोजन के स्तर पर प्रभाव डालती हैं, जो कि ओव्यूलेशन के लिए जिम्मेदार होता है। ये दवा गर्भाशय की परत को प्रभावित करती है। इसका मतलब ये है कि एंडोमेट्रियोसिस से अधिक परेशानी हो सकती है और इसमें दर्द भी बढ़ सकता है। कई लोगों के मन में सवाल आता है कि एंडोमेट्रियोसिस के साथ में गर्भावस्था में कोई जोखिम हो सकती है, तो क्या? सबसे नंबर 1 है गर्भपात, तो नंबर 2 है समय से पहले बच्चे होना, नंबर 3 है एंडोमेट्रियोसिस से प्रसव पर असर पड़ सकता है, इस और नंबर 4 है इससे प्रसव के बाद अधिक मात्रा में ब्लीडिंग या खून बहना भी शुरू हो सकता है। नंबर 5 है गर्भनाल अपनी जगह से हिल सकती है। तो ये थे कुछ कारक। एंडोमेट्रियोसिस होने का कारक एंडोमेट्रियोसिस से मिलना महिलाओं में कभी भी हो सकता है, इसलिए बेहतर है कि इसका इलाज गर्भवती होने से पहले ही करवा लिया जाए। इससे गर्भावस्था में जोखिम कम होते हैं। इसके इलाज के लिए कई दवाएं और आहार में बदलाव आदि करने से रोक सकते हैं।
तो ये थे कुछ लक्षण व कुछ कारक। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल में नहीं हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। जो भी डाउट है आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं।